नमस्कार, Tpv News में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिल जांगीर। चलिए रुक करते खबरों की तरफ। Jaipur ग्रामीण जिले के प्रागपुरा थाना इलाके में एक युवती की धारदार हथियार से गला काटकर हत्या करने का मामला सामने आया है। युवती का शव घर से कुछ दूर खेत में पड़ा मिला, जहां पर काफी खून बिखरा हुआ था। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और एफएसएल टीम और डॉग स्क्वाड टीम को भी सूचित किया गया। टीम ने मौका मुआयना कर शव को पोस्टमार्टम के लिए मोर्चरी में रखवाया। Jaipur ग्रामीण एएसपी सुमित गुप्ता ने बताया कि शव की शिनाख्त मनीषा मीणा निवासी डोडावाली ढाणी के रूप में हुई है, जिसकी देर रात धारदार हथियार से गला काटकर हत्या कर दी गई। परिजनों ने बताया कि मनीषा की पांच महीने पहले एक युवक से सगाई हुई थी, जो किसी लड़की को लेकर भाग गया, जिस पर मनीषा के घर वालों ने सगाई तोड़ दी। इसके बाद युवक मनीषा पर सगाई और शादी करने का दबाव डाल रहा था। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। Rajasthan लोक सेवा आयोग में वरिष्ठ सदस्य शिव सिंह राठौड़ को अध्यक्ष का चार्ज दिया गया है। उन्होंने गुरुवार को कार्यभार ग्रहण कर लिया है। शिव सिंह राठौड़ उनतीस जनवरी को रिटायर्ड होंगे। उनकी नियुक्ति Bjp राज में हुई थी। दरअसल भूपेंद्र सिंह का कार्यकाल पूरा होने के बाद सरकार आरपीएससी के फुल टाइम अध्यक्ष की तय समय में नियुक्ति नहीं कर सकी, इसलिए अब आयोग के सबसे वरिष्ठ सदस्य को अध्यक्ष का चार्ज दिया गया है। राज्यपाल की मंजूरी के बाद आदेश जारी कर दिए गए हैं। आरपीएससी अध्यक्ष पद पर फैसला लेने में सरकार अब कुछ वक्त लगा सकती है। इस पद के लिए कई रिटायर्ड और मौजूदा ब्यूरोक्रेट दावेदारी कर रहे हैं। पहले मौजूदा डीजीपी एमएल लाठर का नाम भी चला था, लेकिन फैसला नहीं हो पाया। आईपीएस अफसरों में बीएल सोनी, सौरभ श्रीवास्तव के नाम दावेदारों में है। आईएएस अफसरों में चेतन देवड़ा, नन्नूमल पहाड़िया, पीके गोयल के नाम भी चर्चा में है। साथ ही कई रिटायर्ड अफसर भी इसकी दौड़ में है। टोंक सदर थाना क्षेत्र में गुरुवार को बम्बोर रोड के पास खाई में बोरे में एक महिला का शव मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। यह करीब आठ से दस दिन पुराना है। इसका पता लोगों को डेड बॉडी से बदबू आने पर चला। उसके बाद इसकी सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लिया और शिनाख्त के लिए पोस्टमार्टम रूम में रखवा दिया। एसपी सुभाष चंद्र मिश्रा ने बताया कि सुबह करीब 11 बजे पुलिस को सूचना मिली थी कि बम्बोर रोड पर आबादी से करीब दो किलोमीटर दूर सड़क के किनारे खेत की खाई में एक बोरा पड़ा है। उसमें संभवतः किसी महिला का शव रखा हुआ है। उसके बाद सदर पुलिस मौके पर पहुंची और बोरे को अपने कब्जे में ले लिया। पुलिस ने बताया कि अभी इसकी शिनाख्त नहीं हुई है।
साढ़े दस बजे आज पुलिस कंट्रोल रूम से फोन आया कि बम्बोर रोड पर बॉडी पड़ी हुई है। मौके पहुंचे, बम्बोर रोड के ऊपर झाड़ियों में रोड के किनारे सफेद कट्टों के अंदर बंद पड़ी हुई नजर आई।
सिरोही के खेल मैदान अरविंद पेवेलियन में पैंसठवीं राज्य स्तरीय अंडर 14 क्रिकेट प्रतियोगिता का उद्घाटन हर्षोल्लास से किया गया। कार्यक्रम के शुभारंभ में राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय टांकरिया की बालिकाओं और आयोजकों ने अतिथियों का स्वागत किया। समारोह में अतिथि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खिलाड़ी राहुल संघवी, जिला पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह, सभापति महेंद्र मेवाड़ा, अजय वाजपेयी संयुक्त निदेशक पाली रहे। अतिथियों ने मां सरस्वती की तस्वीर पर पुष्प आहार पहनाकर दीप प्रज्वलित किया। कार्यक्रम में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर ने अपने उद्बोधन में दिल से खेलने की सीख देते हुए कहा कि हार जीत की परवाह मत करना, खेलने से सीख मिलती है, हर क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए खेल उपयोगी है। साथ ही जिला पुलिस अधीक्षक ने कहा कि हमें द्वेष भावना से खेल नहीं खेलना है, टीम वर्क का महत्व है, हर व्यक्ति का राष्ट्र में योगदान जरूरी है। दौसा जिले के महुआ उपखंड मुख्यालय निवासी पंडित महेश आचार्य को नवी मुंबई में हिंदी कश्मीरी संगत कश्मीर द्वारा आयोजित दसवें वार्षिक उत्सव पर आयोजित सम्मान समारोह में संत सुंदरदास अवार्ड द्वारा समाज सेवा को लेकर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर साहित्य, संस्कृति, भाषा, अस्थि कलश के संरक्षण और संवर्धन को समर्पित हिंदी कश्मीरी संगत कश्मीर संस्था के अध्यक्ष डॉक्टर बीना बुद्ध सहित अलग अलग राज्यों से आए बत्तीस लोगों को उनके द्वारा विभिन्न सामाजिक सेवाओं को ध्यान में रखते हुए सम्मानित किया गया। दौसा जिले के बांदीकुई विधायक जी आर खटाना ने आज झूंपडीन में पंचायत भवन का शिलान्यास किया। विधायक खटाना ने पंचायत भवन की पूजा अर्चना करके नींव रखी। वहीं खटाना ने कहा कि विकास कार्यों में कोई कमी नहीं आने दूंगा। मैंने जब सचिन पायलट उप मुख्यमंत्री थे और उनके पास पंचायत राज्य का मंत्रालय था, तब पूरे विधानसभा क्षेत्र में चौदह नई ग्राम पंचायत और दो नई पंचायत समिति बनवाई थी, जिसमें से एक पंचायत झुपडीन भी है। यहाँ नई पंचायत बनने से ज्यादा विकास कार्य होंगे, बेहतर तरीके से कार्यों की मॉनिटरिंग हो सकेगी। व्यक्ति के जीवन में कितनी भी परेशानियां हो, उसकी मौत के बाद अंतिम यात्रा के लिए तो सरकार भी सुविधा देती है, लेकिन कुछ लोग उसमें भी बाधक बन जाते हैं। ऐसा ही एक मामला कांकरोली थाने के सामने बनी कॉलोनी में पेश आया, जब इकतीस वर्षीय भोलीराम सालवी की मौत हो गई। जब व्यक्ति के दाह संस्कार के लिए शमशान जाने लगे तो रास्ता बंद मिला। रास्ते पर अज्ञात व्यक्ति के अतिक्रमण करने से परिवार को शमशान तक जाने में परेशानी हुई, जिससे आक्रोशित लोगों ने नारेबाजी करना शुरू कर दिया। सूचना के बाद नगर परिषद सभापति अशोक टांग, पार्षद चंचल नंदवाना और कांकरोली पुलिस मौके पर पहुंची और समझाइश की। इसके साथ ही मौका मुआयना करने पर जहां से रास्ता बाधित था वहां जेसीबी की मदद से रास्ता खुलवाकर बहाल किया। इसके बाद परिवार ने शव को लेकर मुक्तिधाम के लिए रवाना हुए।
जयन साहब, आईएन साहब, हमारे चेयरमैन साहब, हमारे वरिष्ठ पार्टी के नेता मंगीलाल जी, सबको बुलाया यहाँ पे, उनको बताया है। उनको बताने के बाद में इस दीवार के जस्ट पीछे करीब एक सवा बीघा जमीन में बना रहे हैं और शमशान का काम भी हमारे चेयरमैन साहब ने उसी दिन आदेश कर दिया था कि इस काम को तुरंत प्रभाव में किया जाए। अब ये बनेगा, उसमें टेंडर लगेगी, टेंडर प्रक्रिया होगी, उसमें समय तो लगता है।
कर लेना, कहाँ करवाते हो, क्या है, उनको पता नहीं अभी कहाँ पे क्या है। वो पूछ रहे हैं कहाँ पे है तुम्हारा शमशान, मुझे मालूम नहीं है, ये नहीं मैं बता रहा हूँ मैं कि इस जगह है, आप आओ मैं बता देता हूँ हमारी इस जगह है। हमारा दाह संस्कार वाले हमेशा यही करते हैं, हमारा बाप दादा भी यही करते थे और आप आओ मैं दिखा देता हूँ कि वहाँ मैं ठीक है जैसे भी भेजता हूँ, लेकिन अभी तक कोई हमारे पास कोई व्यवस्था नहीं हुई उनसे, न कोई साधन आया यहाँ पे, कोई कुछ नहीं आया अभी तक।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Tpv News.